खुदावंद परमेश्वर, आज सुबह हम आपसे विनती करते हैं। प्रभु, हम निश्चय ही जानते हैं कि आराधना में आपने हमें आशीष दी है। हम निश्चय ही अनुभव करते आए हैं और आज किया है कि आप आराधना में हमारे साथ, हमारे बीच बने रहे थे।
एक से जल्द जल्दी मेरी सहायता खुदावंद परमेश्वर, आज सुबह हम से
धन्यवाद करते हैं। पिता परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं आप वचनों के द्वारा हमें आशीष दे और समझने के लिए, समझाने के लिए ज्ञान बुद्धि दे। यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करते हैं, सुने और कबूल करें। आमीन, आमीन, आमीन। हम में से कोई एक प्रभु के दास यूहन्ना पांच, जितने भी लोग HOUSE OF PRAYER की इस कलीसिया में जुड़े हैं, कृपया आप हम में से सब
और समझने के लिए, समझाने के लिए ज्ञान।
यूहन्ना पांच एक से अठारह हम पढ़ेंगे। आप भी कृपया वचन निकाल कर रखिएगा। यूहन्ना पांच, कोई भी प्रभु के दास पढ़िएगा मेरे लिए।
यूहन्ना पांच एक से
अठारह।
ओके। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका पांचवा अध्याय नए नियम में से और एक से अठारह आयत पढ़ेंगे। इन बातों के पश्चात यहूदियों का एक पर्व हुआ और यीशु यरूशलेम को गया। यरूशलेम में वेड़ भेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इब्रानी भाषा में बैतसहदा कहलाता है। उसके पाँच ओसारे हैं। इनमें बहुत से बीमार, अंधे, लंगड़े और सूखे अंग वाले पानी के हिलने की आशा में पड़े रहते थे, क्योंकि नियुक्त समय पर परमेश्वर के स्वर्गदूत कुंड में उतरकर पानी को हिलाया करते थे। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वह चंगा हो जाता था, चाहे उसकी कोई बीमारी क्यों न हो। वहाँ एक मनुष्य था जो अड़तीस वर्ष से बीमार बीमारी में पड़ा था। यीशु ने उसे पड़ा हुआ देखकर और यह जानकर कि वह बहुत दिनों से इस दशा में पड़ा है, उससे पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है? उस बीमार ने उसको उत्तर दिया, हे प्रभु, मेरे पास कोई मनुष्य नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे कुंड में उतारे, परंतु मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर जाता है। यीशु ने उससे कहा, उठ, अपनी खाट उठा और चल फिर।
वह मनुष्य तुरंत चंगा हो गया और अपनी खाट उठाकर चलने फिरने लगा। वह सब्त का दिन था, इसलिए यहूदी उससे जो चंगा हुआ था कहने लगे, आज तो सब्त का दिन है, तुझे खाट उठाना उचित नहीं। उसने उन्हें उत्तर दिया, जिसने मुझे चंगा किया उसी ने मुझसे कहा, अपनी खाट उठा और चल फिर। उन्होंने उससे पूछा, वह कौन मनुष्य है जिसने तुझसे कहा खाट उठा और चल फिर? परंतु जो चंगा हो गया था वह नहीं जानता था कि वह कौन है, क्योंकि उस जगह में भीड़ होने के कारण यीशु वहाँ से हट गया था। इन बातों के बाद वह यीशु को मंदिर में मिला। यीशु ने उससे कहा, देख तू चंगा हो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा न हो कि इससे कोई भारी विपत्ति तुझ पर आ पड़े।
बस बस यहीं तक पढ़ेंगे और हम आगे समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आज प्रभु भोज है, समय भी बचाना चाहते हैं।
ओके।
Thank you so much. यहाँ पर आप देखिए तो, अ, बाइबल में जैसे प्रभु के दास ने जो पढ़ा और आप भी आपके, अ, सामने बाइबल होगा, यहाँ पर आप देखो तो <clears throat> दसवीं आयत में साफ लिखा है कि वह सब्त का दिन था, इसलिए यहूदी उससे जो चंगा हुआ था कहने लगे, आज तो सब्त का दिन है, तुझे खाट उठाना उचित नहीं है। अब देखो तो <clears throat> एक व्यक्ति जो कई सालों से बीमार था, बीमार, बीमारी में उसने पूरी, ये कह सकते कि आधे से ज्यादा जिंदगी उसने भी इस बीमारी में निकाल दी थी। अब ये व्यक्ति चंगा हो गया है तो, अ, जो फरीसी थे, जितने अगुवे थे यहूदी, उनको खुश होना था। वो इंसान जो खुशी मना रहा था उसके साथ मिलकर उनको वो खु-, उनको भी जरूरी था कि वो भी खुशियों में शामिल हो उस व्यक्ति के द्वारा, वो परिवार के द्वारा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर आप देखो तो यहूदी जो लीडर थे, अगुवे थे, उन्होंने कहा ये उचित नहीं है, ये ठीक नहीं है कि तू तेरी, तेरी मैट को, तेरे खाट को तू उठाकर तू चंगा होकर चला जा और ये काम कर, ये उचित नहीं है। फरीसियों की नजरों में कुछ गलत, उन्हें लगा कि गलत हो रहा है, क्योंकि प्रभु यीशु को, प्रभु यीशु से वो नाखुश थे और प्रभु यीशु से नाखुश होने के कारण वो हमेशा प्रभु यीशु में कोई भी प्रभु यीशु के साथ विवाद, वाद विवाद करते रहे, प्रभु यीशु की गलतियाँ ढूँढने लगे। कैसे हम प्रभु यीशु को अरेस्ट करें, कैसे प्रभु यीशु को हम गलत ठहराए, कैसे हम प्रभु यीशु को हम, हम मार डाले। बस यही बात को, यही चीज को देखकर वो हमेशा प्रभु यीशु के पीछे लगे हुए थे। प्रभु यीशु को वो इनडायरेक्टली कहना चाहते थे कि आप आप सब्बात जो नियम है, आज्ञा है, उसको आप तोड़ रहे हो। मैं कह सकता हूँ कि Jesus was not only breaking the Sabbath, उनकी उनके आगे जो हो रहा था, लेकिन उनकी नजरों में और भी एक बड़ा बड़ा पाप प्रभु यीशु में दिखाई दे रहा था, वो था कि वो परमेश्वर को मेरे पिता कहकर बुलाते थे प्रभु यीशु, हे मेरे पिता, हे मेरे स्वर्गीय पिता। तो ये यहूदी लोगों को भी ये अच्छा नहीं लगता था, ये बहुत बड़ा पाप उनको लगता था। और पिता कहकर पुकार कर यहूदियों को ये लगता था कि प्रभु यीशु अपने आप को परमेश्वर के समकक्ष अपने आप को मानता है। तो प्रभु यीशु न केवल सिर्फ सब्बत को तोड़ रहे थे उनकी नजरों से, मैं बात कर रहा हूँ जो यहूदी लीडर थे उनकी नजरों से सिर्फ वो सब्बत को तोड़ नहीं रहे थे, लेकिन और भी गलतियां उनको दिखाई दे रही थी कि परमेश्वर को अपने पिता कहकर वो बुला रहे थे। धीरे धीरे मैं बहुत महत्वपूर्ण चर्चाएं करूंगा, फिर अपने समय जो मेरे पास है उस समय में पूरा करूंगा। अब ये सब्बत को मानना, वो कुछ इन्होंने जो कानून बनाए थे या तो जो नियम बनाए थे, एक्चुअल में परमेश्वर ने जो आज्ञाएं दी थी यहूदी लोगों को, मनुष्य को, कि ये आज्ञा है आपको उसका पालन करना है, तो ये आज्ञाओं को पालने के लिए, आज्ञाओं को फॉलो करने के लिए यहूदी लीडरों ने, यहूदी जो अगुवे थे, उन्होंने कुछ कानून बना दिए थे। कुछ कानून, ऐसे कुछ कानून थे वो बनाकर यहूदियों को दिया था कि भाई ये करना है। उसमें से ये सब्बत जो था, परमेश्वर ने, आप, आप देखो तो मैं समय बचा रहा हूँ, पुराने नियम निर्गमन बीस में आप बाद में पढ़ना, अभी नहीं है, मैं जो समझा रहा हूँ पहले आप खुद समझ लीजिए, फिर आराम से कहीं लिख लेना, या तो वो बाइबल में बीसवें अध्याय में कहीं कुछ चीट या तो ऐसा कुछ मार्क रख देना, फिर बाद में पढ़ना। तो उसमें परमेश्वर ने कहा था रिमेम्बर the Sabbath day, याद रखना। परमेश्वर ने कहा था छह दिन काम करना, लेकिन सातवें दिन को तू कार, काम नहीं करना, आराम करना और परमेश्वर की आराधना करना। सातवां दिन पवित्र मानना, सातवां दिन को अलग रखना, तू तेरा कोई काम ना करेगा। तो ये परमेश्वर ने अपने लोगों को कहा था छह दिन काम करो लेकिन एक दिन अलग रखो, आराम और परमेश्वर की महिमा के लिए, आराधना के लिए। तो इस सब्बत के दिन परमेश्वर ने कहा था कोई काम ना करना। तो इन्होंने आ, देखो जब साफ जैसे हमने पढ़ा कि दसवीं आयत में कि वह सब्त का दिन था, सब्बत का दिन था, इसीलिए यहूदी ने, इसीलिए सब्त का दिन था, इसीलिए यहूदी ने जो चंगा हुआ था कहने लगे आज तो सब्त का दिन है, तुझे खाट उठाना उचित नहीं है। यानी कोई भी अच्छा काम भी नहीं, बुरा का, यानी कुछ कोई काम भी नहीं कर सकते आप। ये परमेश्वर ने नहीं कहा था, परमेश्वर ने तो एक दिन अलग करने के लिए कहा था, अपने अपना काम नहीं करना। लेकिन कोई अच्छा काम है, किसी को अगर आप दुआ करते, किसी को चंगाई के लिए प्रार्थना करते, किसी गरीब को आप दान देते हो, ये सारे अच्छे काम जो परमेश्वर की महिमा के लिए वो तो कर सकते हैं। लेकिन परमेश्वर ने कहा तेरा कोई नौकरी या खेतों में नहीं जाना, ये वो सब कहा था। इन्होंने उसको एक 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 कानून बनाकर सख्ताई से बहुत स्ट्रिक्टली ओबे करने के लिए यहूदियों को अगुओं के द्वारा कहा गया था। परमेश्वर ने कहा था कि you shall not do any work, काम तू नहीं करेगा उसमें। लेकिन इन्होंने क्या देखा कि भाई तू खाट उठा कर चल रहा है, ये भी एक काम है। प्रभु यीशु ने चंगा किया, ये भी एक काम है, तो ये नहीं कर सकते, एक गैर कानूनी है। तो प्रभु यीशु he did not break Old Testament, लेकिन उन्होंने जो तोड़ा था ना वो उनकी नजरों में खराब था। वो पुराने नियम को, परमेश्वर के नियम को प्रभु यीशु ने नहीं तोड़ा था, लेकिन जो फारसिस थे, जो यहूदी अगुवे थे, उन्होंने जो इंटरप्रिटेशन किया था, परमेश्वर की आज्ञा का की जो व्याख्या बदल दी थी, जो एक्स्ट्रा व्याख्या ऐड किया था, जो परमेश्वर ने आज्ञाएं दी थी उसमें जो फेर बद, वो आज्ञा वही थी, लेकिन वो फुलफिल करने के लिए, ओबे करने के लिए जो नियम बनाए थे, जो कानून बनाए थे, तो उनकी नजरों से जो टूटा था वो था यहूदी लोगों ने जो नियम बनाया था वो टूट रहा था, परमेश्वर ने पुराने नियम को नहीं तोड़ा था। तो इसीलिए ये लोग इस व्यक्ति की खुशी में शामिल होने की बजाय वो क्या कहते हैं, नहीं ये ठीक नहीं, उचित नहीं है भाई, तू काम नहीं कर, ये अपनी खाट को उठाकर नहीं चल सकता। तो प्यारो, हम आज भी वो देखते हैं, ध्यान से समझना, आज भी यहूदियों का समय की हम बात करते हैं, लेकिन हमारे समय की हमें बात करना जरूरी है। प्रभु यीशु के समय के बाद प्रभु यीशु जो पुराने नियम है वो नियमों के अंडर में चलने वाले लोग थे, नियमों से बंधे हुए लोग थे। नियम मानना बहुत जरूरी था, कुछ बातें गैर कानूनी मानी जाती थी। आज हम कौन हैं, हम कैसे लोग हैं, हम नियम के, we are not under लॉ, कोई नियम के तले हम नहीं है। हम तो परमेश्वर की दया और अनुग्रह के तले रहने वाले लोग हैं। प्रभु यीशु में जो अनु, प्रभु यीशु में पिता ने, परमेश्वर ने मनुष्य पर जो अनुग्रह किया, दया की, अब नियम हट चुके हैं, अब हम दया, अनुग्रह, ये कह सकते हैं अंडर ग्रेस रहने वाले और जीने वाले लोग हम बने हैं। तो ये जो प्रथा, प्रथाएँ और जो अभ्यास यहूदी करते थे, अब हमें वो अभ्यास करने की ज़रूरत नहीं है, वो मानने की ज़रूरत नहीं। बड़ी दुख की बात है कि हम में से कई लोग आज जैसे यहूदी लोग ने, वैसे ही आज के आ, कुछ अगुवे या तो चर्चिस डिनोमिनेशन, कुछ डिनोमिनेशन जो चर्चिस है या तो कुछ अगुवे हैं उनके द्वारा बनाए गए नियमों के नीचे आज आज भी लोग जी रहे हैं। आप कोई नियम <coughs> नियम के तले हो आप? आप सीएनआई चर्च से बिलोंग करते हो, मेथोडिस्ट, HOUSE OF PRAYER, कोई भी चर्च से आप बिलोंग करते हो, लेकिन जो हम चर्चा करें कौन गलत वो नहीं, क्या हम सचमुच कहीं गलत तो नहीं कर रहे हैं ना? किसी प्रथा को या किसी अभ्यास को हम फॉलो तो नहीं कर रहे हैं ना? हुँ? आप बोलोगे कि ना हम नहीं करते, तो भाई अभी तो बहुत बहुत एक सुनहरा क्रिश्चियन कम्युनिटी को देखकर देकर सुनहरा एक समय आ रहा है, और वो आ रहा है गुड फ्राइडे ईस्टर से पहले जो उपवास का समय अब आ रहा है ना, तैयारी हो गई है ना? अभी से तैयार, चार पाँच लोगों को तो बता दिया होगा कि इस तारीख को उपवास शुरू हो रहा है। मैं तो इस बार पूरा, मैं तो चालीस नहीं, मैं फोर्टी फाइव करूँगी, क्योंकि उसमें जो संडे आता है ना वो भी मैं करूँगी, है ना। तैयारी कर दी। किसने कहा? प्रभु यीशु ने कहा चालीस दिन करना। आप बताओ मुझे बाइबल से, आप मुझे बताओ बाइबल से वो आयतें निकाल कर मुझे प्रूव करके दिखाओ कि चालीस दिन प्रभु यीशु ने कहा है। नहीं कहा ना? Agree? Do you agree with me? नहीं कहा तो ये कहाँ से आया? ये आया क्रिश्चियन धर्म से, ये आया अपने अगुवों से, ये आया डिफरेंट डिफरेंट डिनोमिनेशन से, ये आया मनुष्य के द्वारा बनाए नियम और प्रथाओं से, है ना। चालीस दिन उपवास, गुड फ्राइडे नॉन वेज, नो बोटी सोटी, गुड फ्राइडे एकदम चालीस दिन एकदम।
हंसने का नहीं, एकदम शांत, शोक मनाओ, शोक। कहाँ से भाई लाया है? अरे बहन जी मैं आपसे पूछ रहा हूँ, चालीस दिन हर बार करते हो, हर साल करते हो, कहाँ से लाए आप ये? ओ व्हाइट साड़ी, व्हाइट शर्ट पहन, कहाँ से ले आए ये सब? अरे भाई वही मैं बात कर रहा हूँ, ये सब प्रथाएँ और अभ्यास ये तो अगुवों के द्वारा, डिनोमिनेशन के द्वारा, चर्चिस के द्वारा, क्रिश्चियन कम्युनिटी के द्वारा ढूंढी गई और स्थापित की गई प्रथाएँ हैं। इसमें बाइबल नहीं है, इसमें प्रभु यीशु नहीं है। आपको बोलो एक बात, ये जो आप शोक मनाते हो ना चालीस दिन, उसी में मैं वीक में दो तीन बार बिरयानी खाता हूँ। सच बोला, मेरे घर में अब तो मैं मिठाई कम खाता हूँ, लेकिन मेरे मेरे फ्रिज में मिठाइयाँ रहती है। मैं गुड फ्राइडे के दिन खाता हूँ। जैकविन भाई, जैकविन भाई आप जो कर रहे हो कानून तोड़ते हो। किसके कानून? ख्रिस्ती समाज, क्रिश्चियन कम्युनिटी। धीमे बोलो, धीमे जैकविन भाई धीमे बोलो, बिरयानी की बात नहीं कर सकते हम, गैर कानूनी है, अशुद्ध करता है, अपवित्र करता है बिरयानी। नो बोटी सोटी, ये कहाँ से लाए? आप मानते हो, स्वीकार करते हो ये क्रिश्चियन कम्युनिटी की बनाई हुई, बनाए हुए कानून है, प्रथाएँ है, अभ्यास है, नहीं करना चालीस दिन इस बार। उससे अच्छा है हर वीक में एक दो बार दुआ, उपवास करो और उपवास के साथ अद्भुत दुआएँ करो देश के लिए। अपने देश में आप देखो आज जो फार्मर्स खेडूत है बेचारे कैसी अवस्था में, आप देखो कितनी विधवाएँ बेचारे कैसी अवस्था में है, कितने विडोअर विधुर है, अनाथ है, कितने बच्चों को ऐसे जन्म देते ही माता ऐसे कचरे में डाल देती है, उनका भविष्य क्या, उनका भविष्य क्या? कितने लोग बेचारे होमलेस है, <coughs> घर नहीं उनके पास। क्या किया आपने, क्या किया आपने? परमेश्वर कहते हैं उनके वचन में, यशायाह में हम पढ़ोगे तो कहते हैं कि मैं मैं कैसा उपवास पसंद करता हूं, मैं ऐसा उपवास पसंद करता हूं कि आपकी इष्ट वस्तुओं को, आपकी मन पसंद वस्तुओं को गरीबों को, जिनको जरूरत है उनको दे दो, वो उपवास मैं पसंद करता हूं। आप तो चालीस दिन में हस्बैंड को भी चुप करवा देते हो, एकदम पवित्र, पवित्र, पूरे पूरी क्रिश्चियन कम्युनिटी पवित्र हो जाएगी, सब पवित्र, व्हाइट व्हाइट, पवित्र, दूत दूत जैसे। और घर में जाकर वाइफ को या हस्बैंड को पूछा जाए कि आपकी वाइफ तो दूत जैसी लग रही है, अरे सर घर में भूत जैसी है, अरे सर मेरे हस्बैंड भूत, उनके उनके अंदर दो पांच नहीं पचास भूत घुसे हो ना, ऐसा उनका स्वभाव है। वो चिल्लाते हैं ना पास्टर साहब, आप देखो दस दस घर के बाहर उधर भी जाकर आप उनकी आवाज सुन सकते। नो बोटी नो सोटी। तो अरे भाई हम वो हम वो नियम में नहीं जी रहे, हम तो परमेश्वर की अद्भुत ग्रेस, उनकी दया, उनके उनकी उनका अनुग्रह के नीचे जीने वाले लोग हैं। मैं तो खुशी मनाता हूँ, मेरा प्रभु मेरे लिए मर गया, मुझे छुड़ा लिया, मेरे लिए अद्भुत काम किया। <laughs> मैं तो बहुत खुश हूँ प्यारो, बहुत खुश हूँ। और आप मेरे घर आओगे ना गुड फ्राइडे, आपके लिए भी बिरयानी बनाऊंगा, प्रॉमिस। आपके पास्टर को नहीं बोलना हो, वरना वो मुझे फोन करके कहेंगे ये उचित नहीं है जैकविन भाई, you are breaking Christian law. भाई हम जो करते हैं हमें समझना बहुत जरूरी है कि हम क्या कर रहे हैं, उचित है या नहीं उचित है, कौन हमें मनाई फरमा रहे। देखो परमेश्वर की आज्ञा जो हमें कहती है वो करना है, जो नहीं मना करती वो नहीं करना है। क्रिश्चियन कम्युनिटी, क्रिश्चियन संसार और क्रिश्चियन जो रीति रिवाज कहते हैं वो हमें उस पर गौर नहीं करना है। ये सब जो प्रैक्टिसेस, प्रथाएं और अभ्यास है वो हमें बाजू पर रखना है और परमेश्वर जो कहते हैं वो करना है। मैं तो जय जयकार करता हूँ गुड फ्राइडे, मैं तो प्रभु का धन्यवाद करता हूँ, मैं उपवास करता हूँ, मैं उपवास के खिलाफ नहीं हूँ, मैं उपवास करता हूँ लेकिन बहुत पर्पसली। अभी लास्ट वीक में तीन दिन उपवास कर पाए परमेश्वर के अनुग्रह से, तो कुछ पर्पस था, मेरे सामने कुछ चैलेंजेस थी, कुछ बातें थी जिसके लिए मैं प्रभु के पास गया और मैंने कुछ बातों के लिए उनसे अनुग्रह मांगा, प्रार्थना की, परमेश्वर से कहा कि तू तेरी इच्छा पूरी कर प्रभु, गलत गलत चुनाव करने से मुझे रोक दे, मेरी सहायता कर और तेरी ही इच्छा पूरी हो।
कुछ पर्पस था, मेरे सामने कुछ टारगेट थे, कुछ मैं देखना चाहता था, मैं कुछ करना चाहता था, उसमें मैंने परमेश्वर की उपस्थिति चाहिए, परमेश्वर की अगुवाई चाहिए, परमेश्वर की इच्छाएँ पूरी हो, ऐसा मैंने चाहा। इसलिए मैं उपवास के साथ परमेश्वर के पास गया। मैंने ये, ये जो सिचुएशन है, बहुत सारे लोग बेकार हो गए, बेचारे ऐसे काफी कर्जा उनके ऊपर आ गया है। कई ऐसे लोग हैं, घर कैसे चलाए, बच्चों को क्या ला कर दे, बहुत बहुत टेंशन में जी रहे हैं। बहुत सारे बिजनेस टूट गए। मैंने परमेश्वर को उपवास कर के दिन काफी बातें कही, ये भी कहा प्रभु तू उनको बचा ले। मैं चालीस दिन में नहीं मानता, लेकिन उपवास में मानता हूँ, उपवास के साथ दुआ, और इसीलिए मैं उपवास करता हूँ, दुआएँ जो करता हूँ उपवास के साथ। आप देखिए क्या फॉलो कर रहे हैं आप, कुछ ऐसी बातें जरूर निकल के आएगी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी में है, क्रिश्चियन धर्म में है, लेकिन बाइबल में नहीं है, परमेश्वर ने नहीं कहा है। अब यहाँ पर जल्दी से आगे अगर देखें तो यहाँ पर प्रभु यीशु साफ लिखा है कि एक कुंड था जो इब्रानी भाषा में बैतसैदा कहलाता था। उनमें बहुत से बीमार, अंधे, लंगड़े और सूखे अंग वाले पानी के हिलने की आशा में पड़े रहते थे, क्योंकि नियुक्त समय पर परमेश्वर के स्वर्गदूत कुंड में उतरकर पानी को हिलाया करते थे। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता वह चंगा हो जाता था, चाहे उसकी कोई बीमारी क्यों न हो। एक कुंड था, उसके आसपास ऐसे अंधे, लंगड़े, सूखे अंग वाले बीमार लोग वहाँ वहाँ पड़े ही रहते थे, क्योंकि उनका विश्वास था। और जरूर बाइबल में विस्तार से इस चीज के विषय में कुछ नहीं लिखा गया, लेकिन जरूर लोग चंगे होते होंगे उस पानी में कूदकर। इसीलिए तो लोग एक आशा के साथ, श्रद्धा के साथ उस कुंड के आसपास ऐसे लोग बैठे रहते थे या सोया करते थे कि जब भी स्वर्गदूत आकर पानी हिलाएगा हम पहले कूदेंगे और हम च... लोग चंगे होकर जाते होंगे। मेरा ये विश्वास है, मानना है, तभी तो लोग वैसी श्रद्धा लेकर वहाँ आते थे। और यहाँ पर एक इंसान के विषय में लिखा है, वहाँ एक मनुष्य था जो अड़तीस वर्ष से बीमारी में पड़ा था। थर्टी एट ईयर्स से he, he, he had been paralytic. He was paralyzed. अड़तीस साल, थर्टी एट इयर्स, उसकी सिचुएशन देखो कितनी बड़ी, कितनी बड़ी भयंकर, दुखदाई और दयनीय परिस्थिति उसमें थी, उन, उनकी थी। और देखो आगे लिखा है, उस यीशु ने, छठी आयत, यीशु ने उसे पड़ा हुआ देखकर और यह जानकर कि वह बहुत दिनों से इस दशा में पड़ा है, उसने पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है?
प्रभु यीशु थोड़ा भी विलंब नहीं करते। वो पैरालिटिक जो पैरालाइज्ड व्यक्ति 38 इयर्स से था, उसकी परिस्थिति सचमुच बहुत ही दयनीय थी, दुखदायक थी। वो पड़ा हुआ था। जब प्रभु यीशु ने थोड़ा भी विलंब नहीं करते हुए तुरंत ही प्रभु यीशु ने उससे पूछा कि प्रभु यीशु ने इनिशिएटिव लिया, अप्रोच किया, उसके पास गया और उनसे पूछा कि क्या तू चंगा होना चाहता है? उस बीमार ने उसको उत्तर दिया, हे प्रभु, मेरे पास कोई मनुष्य नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे कुंड में उतारे, परंतु मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर जाता है। कितनी खराब अवस्था, उसकी वैसे भी अवस्था खराब और कोई उसके पास नहीं कि पानी जब हिलाए, स्वर्गदूत हिलाता था तो कूदने की इच्छा थी, अवस्था बहुत भयंकर थी, कोई मदद करने वाला नहीं था और इसीलिए हर बार वो रह जाता था। हर बार कोई ना कोई पहले जंप करके कूद कर वो चंगा होकर अपने घर चला जाता था। ये अकेला इंसान ऐसा था कि जो चंगाई से बहुत दूर था, क्योंकि उसको वो खुद जंप नहीं कर सकता था। इसलिए किसी की मदद की बहुत आवश्यकता थी कि कोई उससे मदद करे कूदने में, पहले कूदने में। और इसलिए प्रभु यीशु ने जब ऐसे इंसान को देखा, उसके दिल में एक उम्मीद की चिंगारी भड़काने के लिए, एक उजियाला फैलाने के लिए प्रभु यीशु उसके पास आए और पूछा, क्या तू चंगा होना चाहता है? आप देखो, उसने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया, हाँ ना नहीं, लेकिन वो नहीं जानता था कि जो व्यक्ति मुझसे पूछ रहा है, कह रहा है, वो प्रभु यीशु खुद है, सामने से चलकर आए हैं। लेकिन उसने अपनी सैड स्टोरी, दुख भरी स्टोरी उसने बताई, क्योंकि उसकी अवस्था जैसे मैंने कहा कि बहुत ही मिजरेबल और पिटीफुल थी, बहुत ही दयनीय और दुख दुख भरी उसकी कहानी थी। तो वो नहीं जानता था ये कौन व्यक्ति है, इसलिए वो अपनी स्टोरी कहने लगा। आ, उसका देखो, बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपसे चर्चा करना कर रहा हूँ। नेक्स्ट पॉइंट ये कि प्रभु यीशु ने क्यों उससे पूछा कि क्या तू चंगा होना चाहता है?
ताकि वो अंधे, वो व्यक्ति की, बीमार व्यक्ति की दृष्टि पानी से हटकर यीशु की तरफ दृष्टि जाए। समझ रहे आप? उसको जरूरत है वो चंगा हो जाए, उसको मदद की जरूरत है, वही दुख से बाहर निकले बहुत जरूरी था, लेकिन उसकी दृष्टि कहाँ थी? पानी पर। उसकी दृष्टि यीशु पर नहीं थी। कई बार हमें, हमारा जो विश्वास है, हमारा जो होप है, हमारी जो आशाएँ है, वो कभी काम नहीं करती है। क्यों पता है? हमारी दृष्टि पानी पर है, हमारा विश्वास पानी पर है, हमारा विश्वास दवाई पर है, हमारा विश्वास व्यक्ति पर है, हमारा विश्वास किसी बहुत ही ऐसे पावरफुल इंसान के पर है, हमारा विश्वास पैसों पर है, हमारा विश्वास हमारे दोस्तों पर और पहचान पर है, डॉक्टर पर है। हमारी दृष्टि जब तक पानी पर रहेगी, यीशु कहता है क्या तू चंगा होना चाहता है तो मेरी तरफ देख। नौकरी चाहता है, तुझे financial crisis, every time you are facing financial crisis, तू डेब्ट में है, <coughs> कर्जे में है, बाहर निकलना चाहता है, तू किसी बीमारी में है, तेरे घर में झगड़े हैं, तेरी परिस्थिति बहुत ही खराब है, तेरे शादी के लिए जीवन साथी तुझे चाहिए, लेकिन तेरी दृष्टि पानी की तरफ है, व्यक्ति की तरफ है। तू अपने दिखावे, जैसे तू दिखती है, जैसा तू दिखता है, उसको सुधारने और વધારે ज्यादा चमकाने की कोशिश कर रहा है, कर रही है, ताकि तुझे लाइफ पार्टनर मिले। तू ज्यादा एप्लीकेशन ऑनलाइन तो सबमिट करती है, <clears throat> तू कई लोगों को फोन करता है, जरी देखना मेरे बच्चे के लिए देखना, तू जरी देखना, ऐसा करना वैसा करना। बैंक में पांच लाख है, मुझे किसी की जरूरत नहीं, मेरे पास गाड़ी बंगला है, पैसा है, मेरी पहचान बहुत ऊंचे ऊंचे लेवल के लोगों के साथ है, मैं बहुत ऊंचे स्थान पर बैठा हूं, बैठी हूं, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। देखो, खराब अवस्था में ही आप परमेश्वर का दर्शन कर पाओगे, खराब अवस्था में ही जीवित परमेश्वर की पहचान कर पाओगे।
खराब अवस्था में ही आपके पैसे, आपकी पहचान, आपका इन्फ्लुएंस, आपका ज्ञान, बुद्धि सब कुछ ज़ीरो दिखाई देगा। प्रभु यीशु कहता है इस पानी में ज़रूर लोग चंगे होते हैं, लेकिन तू सही में चंगा होना चाहता है, यानी तेरी दृष्टि पानी से हटाकर मेरी तरफ़ तेरी दृष्टि ला, मैं तुझे चंगा करूँगा। प्यारो, कई बार हमारी दृष्टि अपनी सोसाइटी पर, कल्चर पर, मेडिसिन पर, डॉक्टर पर, पैसे पर, इन्फ्लुएंस पर, हमारी ताकत पर, ज्ञान ज्ञान बुद्धि पर हमारी हमारी दृष्टि रहती है और इसीलिए हम कई बार निराश हो जाते हैं। Only Jesus can change your situation. Only Jesus can take out from your situation. प्रभु यीशु ही आपको बाहर ला सकता है। प्रभु यीशु ही आपकी परिस्थिति बदल सकता है। ही ओनली, ओनली जीसस कैन. क्या आपका भरोसा, आपकी नजर पानी तरफ है? आपकी चंगाई के लिए कहाँ है? अच्छे डॉक्टर? हाँ, अब अब पास्टर अच्छे डॉक्टर मिल गए और उन्होंने दवाई चेंज की, फिर बहुत अच्छा लग रहा है। दवाई परमेश्वर ने दी हुई आशीष है, डॉक्टर को ज्ञान बुद्धि परमेश्वर ने दिया है, बहुत खुशी की बात है। लेकिन आपका आधार और आपकी दृष्टि डॉक्टर और मेडिसिन पर नहीं, आपके इन्फ्लुएंस पर नहीं, ज्ञान बुद्धि पर नहीं, आपका एजुकेशन, आपका दिखावे पर नहीं, आपकी दृष्टि प्रभु यीशु पर रहनी चाहिए। तो ही आप सफल हो सकते हो, तो ही आप अपने कर्जे से बाहर निकल सकते हो, तो ही आपके प्रश्न सॉल्व हो सकते हैं, तो ही आपकी शादी जो होगी वो जीवन साथी के साथ आप देखोगे कि आपका जीवन बहुत ही बढ़िया बसर होगा। प्रभु यीशु ने भूल नहीं जाना प्यारो, जांचना अपने आप को, आपकी दृष्टि कहाँ पर है। यहाँ पर लिखा है, यीशु ने उससे कहा, उठ, अपनी खाट उठा और चल फिर। वह मनुष्य तुरंत चंगा हो गया और अपनी खाट उठाकर चलने फिरने लगा। प्रभु यीशु ने आज्ञा दी। अब ध्यान से दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट, समय पूरा होते ही मैं बंद कर दूँगा। यहाँ पर प्रभु यीशु ने आज्ञा दी, ऐसा नहीं कहा हो सके तो। प्रभु यीशु ने साफ आज्ञा दी। यीशु ने उससे कहा, उठ, अपनी खाट उठा और चल फिर। उठ, खाट उठाकर चलने फिरने लग। तीन, तीन आज्ञा तीन भाग में दी परमेश्वर ने, तीन पार्ट में।
अब ये चंगा कैसे हुआ? पानी तो नहीं हिला था। चलो आप कहोगे प्रभु यीशु ने उनको चंगा किया, लेकिन मैं आपसे प्रश्न करता हूँ, वो चंगा हुआ कैसे? यीशु ने किया, लेकिन कैसे? देखो, प्रभु यीशु ने अंधे अंधे की आँखों पर अपना हाथ रख, रखा। प्रभु यीशु ने सूखे हुए हाथ वाला जो इंसान था उसके हाथ को हाथ में पकड़कर उसको चंगा किया। तो इसको तो छुआ नहीं है, ये पानी में कूदा नहीं है, तो ये चंगा कैसे हुआ? प्रभु यीशु तो उस, उसे छुआ नहीं। एक महत्वपूर्ण बातें मुझे और आपको सीखनी है कि with a few words Jesus healed him. तुरंत ही कैसे चंगा किया? Lord healed him through the power of his spoken word. जो प्रभु यीशु ने शब्द बोले थे उसके शब्दों में से सामर्थ्य था। वो मुँह से जो शब्द निकले उसके, उसमें सामर्थ्य था, चंगाई देने वाला सामर्थ्य, बंद द्वारों को खोलने का सामर्थ्य, जो जहाँ पर शून्य है वहाँ पर नई चीजें अस्तित्व में लाने का सामर्थ्य, नई जॉब के द्वार खोलने का सामर्थ्य, अच्छे रिश्ते लाने का, का सामर्थ्य, कर्जे से बाहर निकालने का सामर्थ्य, शरीर के जो अवयव, जो ऑर्गन्स दुर्बल हो गए, वीक हो गए हैं, उसमें नई जान डालने का सामर्थ्य प्रभु यीशु मसीह के मुँह के शब्दों में है। और वो Lord had healed him through the power of his word, spoken word, जो बोले हुए शब्द थे। उसने कहा कि उठ। प्रभु यीशु ने वो चीज करने के लिए कहा जो वो नहीं कर पा रहे थे। नहीं, उसने कहा कोई मेरे पास नहीं है जो मुझे पूल में, ये पानी में, कुंड में कूदने के लिए मेरी सहायता करे, यानी वो उठ नहीं पा रहा था। प्रभु यीशु कहा उठ, बट याद रखना जो सामर्थ्य उसमें नहीं था वो सामर्थ्य प्रभु यीशु के बोले हुए शब्द में थे, जो सामर्थ्य उसको उठने के लिए सामर्थ्य दे सकता था।
अब देखो मरकुस तीन पांच में भी जो जिसका हाथ सूख गया था, जब वो प्रभु यीशु के पास आया तो प्रभु यीशु ने मरकुस तीन में साफ लिखा है, उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा। प्रभु यीशु ने छुआ नहीं, सूखा हुआ हाथ यानी सिकुड़ गया था, उसकी शायद उसका नाप लो तो कम हो गया होगा, सूख चुका था, पतला हो गया होगा, छोटा हो गया होगा। प्रभु यीशु ने उससे, उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा, उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया। कोशिश की, विश्वास किया, यीशु ने जो कहा है मैं करूंगा, मैं करता हूं। उसने थोड़ा ही स्लाइट कोशिश की होगी हाथ बढ़ाने की, उठाने की, और सचमुच उसने दिखा उसका अच्छा हाथ हो गया। वो खटिया में पड़ा हुआ इंसान, यीशु ने कहा उठ, खटिया उठाकर चलने फिरने लग, दौड़ने लग। उसने शायद कोशिश की होगी शरीर में, और जैसे कोशिश की, विश्वास किया, किस पर विश्वास किया? प्रभु यीशु के शब्दों पर, और उसका हाथ, सूखे हुआ व्यक्ति का हाथ चंगा हो गया। वो जो खटिया में 38 ईयर से, अड़तीस साल से वो जो बीमार था, पड़ा हुआ था, खुद दूसरे की हेल्प पर निर्भर करने वाला था, वो खुद खड़ा हो गया। विश्वास किया प्रभु यीशु के मुंह के शब्द, प्रभु यीशु ने बोले हुए शब्द पर विश्वास किया और उसका हाथ अच्छा हो गया। वो अड़तीस साल से बीमार खुद अच्छा हो गया। हिब्रू चार और बारह में साफ ले मत निकालिए, समय बचा रहा हूं, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दो धारी तलवार से भी अधिक चोखा, चोखा है और जीव और आत्मा को और गांठ गांठ और गुदे गुदे को अलग करने, करने वाला वो सामर्थ्य है। किसमें? परमेश्वर का वचन, परमेश्वर के मुंह से निकली हुई बातें, उसमें सामर्थ्य है। किसी भी को दो धारी तलवार के समान वो दो भाग में, दो हिस्सों में बांट सकता है और किसी भी बंद द्वार को खोल सकता है। चाहे आप, आपके कितना भी कर्जा क्यों ना हो, उसको मिटा सकता है। सारे मनुष्य के शब्द आपको धोखा दे सकता है, प्रभु यीशु के मुंह से निकली हुई बातें धोखा नहीं दे सकती, क्योंकि इसमें सामर्थ्य है। हिब्रू चार साफ कहता है, कि परमेश्वर का वचन जो जीवित है और प्रबल है, सामर्थ्य से भरा हुआ है, तोड़ सकता है, बाँध सकता है, विफल कर सकता है, सक्सेस दे सकता है, आपको बाहर निकाल सकता है। आप अपनी नजरों को, आपको लोन मिलने वाली है, गुड, लेकिन पानी की तरफ अपनी दृष्टि मत रखिए। लोन किसको फाइल दी है, किस डॉक्टर के पास जा रहे हो, कौन सी दवाई आपको मिली है, क्या हो रहा है, पानी की तरफ दृष्टि मत रखिए। आपकी दृष्टि यीशु पर रखिए और भरोसा कीजिए उस पर, और दूसरा भरोसा उसके वचनों पर, उसकी मुँह की बातों पर भरोसा कीजिए। उसने अगर कुछ कहा है तो वो करके रहेगा। प्यारो, ये लॉकडाउन में बहुत ही डिस्ट्रेस में मैं था, बहुत ही भयानक स्थिति में मैं था, क्योंकि आप जानते हो कि एक लग्जरी बस मुझे प्रभु ने जिस बात का बोझ दिया, इसलिए मैंने लग्जरी ली, लोन पर ली, और ये सब बिजनेस आठ नौ महीने एकदम बस खड़ी थी। सोचिए मैं इतना पैसा कहाँ से लाऊं। मैं हर रोज हर महीने जब भी जरूरत पड़े मैं प्रभु के पास जाकर कहता था, प्रभु मैं, मैं पहाड़ पर कैसे चढ़ूं, लेकिन जिसने आसमान और पृथ्वी बनाया वो मुझे पहाड़ पर चढ़ने का सामर्थ्य देगा। और मैं हर बार प्रभु से कहता था, मेरी मदद कर प्रभु, आज मैं आपके सामने हूं, थोड़ा भी दिखाई दे रहा है कि मैं कर्जे में हूं, प्रभु ने मेरी पूर्ति की। मेरी दृष्टि, मैं सीखता आया हूं, सीख रहा हूं कि हर तकलीफ में मैं अपनी दृष्टि पानी पर नहीं, मैं अपनी जरूरतों के समय, खराब अवस्था के समय, दुख के समय, बीमारी के समय, कर्जे के समय, कष्टदायक ऐसी अवस्था के समय, चाहे अकेलापन महसूस करे, चाहे कुछ भी करे, अपनी आँखें पानी पर नहीं, अपनी आँखें यीशु की तरफ लगाए रखे और विश्वास कीजिए उसकी, प्रभु यीशु पर, उसके वचनों पर विश्वास कीजिए। सूखा हाथ वाले ने, प्रभु ने कहा हाथ को बढ़ा, उसने थोड़ी भी कोशिश की, सामर्थ्य बल आया, ताकत आई और उसका हाथ ठीक हो गया। <coughs> लेटा हुआ इंसान कोशिश की होगी थोड़ा हिलने की, उठने के लिए उसने अंदर से इच्छा की होगी कि मैं उठूं, कूदूं, कोशिश की होगी, और प्रभु यीशु के मुँह के शब्द में सामर्थ्य था, उसको नया बनाया, उसको सामर्थ्य दिया, वो खड़ा हो गया, खटिया उठाकर चलने फिरने लगा।
प्यारो, प्रभु यीशु पर और उसके वचनों पर विश्वास रखिए। अगर आप उसके वचनों पर विश्वास करोगे, उस पर भरोसा कीजिए, अगर ये करोगे तो definitely it is, I am damn sure you will experience his work in your life. आप अनुभव करोगे कि वो आपके जीवन में काम कर रहा है। सीखिए, मैं भी सीख रहा हूं उस पर और उसके वचनों पर विश्वास। हर रोज छोटी छोटी समय समय पर ऐसे अवस्था आएगी, इस सूखे हाथ वाले को सिर्फ हाथ को बढ़ाना की इच्छा करनी थी और कोशिश करनी थी, विश्वास करना था कि यीशु ने कहा बढ़ा यानी मेरे हाथ ठीक हो जाएगा। आपको विश्वास करना है प्यारो। प्यारो, एक और बात मैं कहकर पूरा करना चाह, बहुत कुछ सिखाना चाहता था लेकिन समय पूरा हुआ है। अगर आप देखो तो यहाँ पर आखिरी बात मैं सिखा रहा हूं। इन चौदह की चौदहवीं आयत आखिरी, इन बातों के बाद वह यीशु को मंदिर में मिला। यीशु ने उससे कहा, देख तू चंगा हो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा न हो कि इससे कोई भारी विपत्ति तुझ पर आ पड़े। प्रभु यीशु को ये इंसान कहाँ मिला? मंदिर में। भाई मंदिर में क्यों गया था? परमेश्वर की आराधना करने, परमेश्वर को thank you कहना है। वो चंगा हो गया था, वो अपने घर नहीं गया, अपने दोस्तों को फोन नहीं लगाया, वो वो दूसरी जगह नहीं गया, सीधा मंदिर में, सीधा परमेश्वर के पास हो गया और परमेश्वर को कहने लगा, thank you father, thank you Jesus, thank you Jehovah Jireh, तूने मुझे चंगाई की पूर्ति की है, चंगाई दी है, तेरा याहवे रोफे का तेरा धन्यवाद। प्यारो, आप कुछ भी पाने के बाद परमेश्वर का धन्यवाद करना सीखे हो? एक आदत है आपके अंदर। देखिए, जैसे सुबह उठते ही ध्यान से आखिरी बात समझ लीजिएगा तो ज्यादा आशीष आप पर आएगी। प्रभु के दास के द्वारा प्रभु जो सिखाता है जरूर सीखिएगा। हम सुबह उठते ही कोई आप हमें कहे ना कहे, हम सीधा बाथरूम में ब्रश करते हैं, स्नान करते हैं और पुराने कपड़े नहीं पहनते, हम वो वो कपड़े वॉशिंग के लिए डाल देते हैं और नए कपड़े, साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं। ये सब आदतें हैं हमारी, हमें कोई किसी को याद दिलाने की जरूरत नहीं है। ये बाय डिफॉल्ट ऐसे ही ऑटोमेटिक सब होता रहता है। हम जैसे ही बाइक पर बैठते हैं तो तुरंत ही पांव से हम किक मारते हैं तो सेल्फ स्टार्ट करके हम बाइक को चलाते हैं। आदत हो जाती है। आप आदत है आपको कि हर एक आशीष घर आते सुरक्षित आप घर आते हो, आते ही तुरंत आँखें बंद करके हाथ उठा कर कहते हो, प्रभु thank you तू सुरक्षित ले गया, लाया तेरा धन्यवाद। क्या आप, आपने आदत डाली है कि सब्ज़ी ला, ला जब खाते हो लाते हो तो प्रभु कहते प्रभु ये सब्जियों के लिए, ये फलों के लिए, प्रभु ये सुंदर आशीषों के लिए तेरा धन्यवाद। पानी पीने के समय क्या आप धन्यवाद करते हो कि मीठा पानी आपको मिल रहा है? आप जाओ गाँव में, रेतों के रेगिस्तान में आप जाओ, लोग हज़ारों किलोमीटर, कई किलोमीटर चल चल कर अपना पानी लाते, वो भी गंदा अशुद्ध पानी, केमिकल वाला पानी लाते, आपको तो मीठा पानी मिल रहा है। क्या आप धन्यवाद करते हो परमेश्वर ने जो आशीष दी? आप में आदत नहीं इसलिए आप भूल जाते हो। कई बार मैं लोगों को कहता हूँ, अरे चलिए दुआ करते हैं, अरे हाँ भूल गया। भूल इसलिए जाते हो क्योंकि आप में वो आदत नहीं है। हर रोज कीजिए, वो आदत आपके ब्लड में उतर जानी चाहिए, आपके जहन में, आपके अंदर उतर जानी चाहिए कि आप भूल जाओ फिर भी बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक आप जैसे ही घर में आओगे, धन्यवाद प्रभु, तेरा धन्यवाद, पानी पीने के धन्यवाद प्रभु। लोग आपके, आप किसी के घर जाओगे तो लोग देखकर कहेंगे है पागल हो गए जैकविन, वैसे भी पागल जैसा दिखता है, ये क्या उठा उठा हाथ उठा कर <laughs> लोग यीशु को भी पापी कहा, पागल कहा, पापियों के साथ बैठने वाला कहा, लेकिन हमें वही करना है जो करना चाहिए। इस सीधा कहा धन्यवाद देने। परमेश्वर कहते हैं ये लोग मेरे उपकारों को भूल जाने वाले लोग हैं, ये लोग मेरा धन्यवाद नहीं करने वाले लोग। आप, मैं, हम, परमेश्वर हमें लिए दुखी है क्योंकि हमने आदत नहीं डाली है। कोई व्यक्ति हमें मदद करे, हमारे लिए कुछ अच्छा, thank you, thank you sister, thank you brother, thank you Jacqueline भाई। जैकविन भाई ने तो कुछ किया ही नहीं, सिस्टर ने भी कुछ नहीं किया, ब्रदर ने भी कुछ नहीं किया, करने वाला तो स्वर्ग में बैठा है, उसको thank you नहीं कहते, दूसरों को बिना मतलब thank you कहते हैं। <laughs> Thank you Jacqueline भाई, आपने दुआ की, बिल्कुल तुरंत ही चंगा हो गए हम। तो जैकविन भाई ने दुआ की इसलिए ठीक हो गए। अरे भाई, जैकविन भाई मनुष्य है, पापी है, कीचड़ के समान है, जो करता हरता है वो ऊपर आसमान स्वर्ग में बैठा है, उसका धन्यवाद करे। जैकविन भाई मनुष्य है, आज है कल मर जाएँगे, किसका धन्यवाद करोगे आप?
जो है, जो था और जो रहेगा उसका धन्यवाद। फिर से मैं दोहरा कर आखिरी दुआ में ले जाना चाहूँगा। फिर हम प्रभु भोज के लिए पासवान साहब के हाथ में मैं ये माइक समर्पित करना चाहता हूँ। प्यारो, यहूदी लोग जो थे, जो उनको यहूदी अगुवों के द्वारा जो नियम दिए गए थे वो फॉलो करते थे। और हम भी इस समय को देखें तो जो ख्रिस्ती क्रिश्चियन धर्म ने जो हमें दिया है वो फॉलो कर रहे हैं, लेकिन प्रभु यीशु ने जो कहा है वो फॉलो नहीं कर रहे। कई चीजें हैं हमें बदलनी जरूरी है प्यारो, बहुत जरूरी है। और जो बाइबल कहता है वैसे बदलाव हमारे जीवन में चाहिए। हम किसी ट्रेडिशन को, किसी धर्म को फॉलो ना करें, धार्मिक रीति रिवाजों को फॉलो ना करें। हम परमेश्वर की, की वचनों से जो हम सीखते हैं वो फॉलो करें। मैंने कहा गुड फ्राइडे मेरे घर आना, मैं बिरयानी खिलाऊंगा। और मैंने जैसे कहा कि पैशन वीक में मैं जरूर बिरयानी खाता हूँ, बहुत खुश होकर खाता हूँ, मिठाई खाता हूँ। आप अपने पति को, पत्नी को, बच्चों को चुप कर सकते इस ऐसी बातें बोल रहे हैं, मुझे नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने देख लिया यीशु कौन है और उसने क्या कहा है। मैं वही फॉलो करता हूँ जो प्रभु यीशु चाहता है। मेरे जीवन में बहुत सारे बदलाव मैं लाया और आज भी ला रहा हूँ, मैं सीख रहा हूँ। आप भी सीखिए, बदलाव लाइए। पहली चीज, बहुत कुछ बदलने की जरूरत है, आप बदलिए, जो सही है उसको पकड़े, उसको फॉलो करिए और प्रभु यीशु का वचन आपको सिखाएगा। दूसरी चीज जो हमने सीखा कि एक व्यक्ति जो बहुत सालों से बीमार था, उसकी दृष्टि पानी की तरफ थी। प्रभु यीशु ने क्या किया, तू चंगा होना चाहते। प्रभु यीशु चाहता था कि उसकी दृष्टि प्रभु यीशु की तरफ आए और प्रभु यीशु ने कहा उठ, खड़ा होकर चल फिरने लग, खटिया उठा ले। प्यारो, उसने बिल्कुल कोशिश की, सूखे वाले, सूखे हाथ वाले ने भी हाथ बढ़ाने की कोशिश की, भरोसा किया कि यीशु जो कहते हैं वो सच्चा है और सचमुच वो सूखा हाथ वाला चंगा हो, उसका हाथ चंगा हो गया और अड़तीस साल से, थर्टी एट ईयर से जो बीमार था वो चंगा हो गया। प्यारो, भरोसा करें हम, छोटी छोटी बातों में भी प्रभु यीशु पर दृष्टि करें, चाहे दुख आए, संकट आए, बीमारी आए, चाहे अड़तीस साल से आप बीमार क्यों ना हो, आप अपनी दृष्टि दवाई, डॉक्टर, पैसा, किसी व्यक्ति पर नहीं, किसी वैद्यों पर नहीं, अपनी दृष्टि यीशु पर लगाइए और प्रभु यीशु के वचनों पर बस भरोसा कीजिए। मैं तो कहता हूं हर रोज विश्वास से बाइबल पढ़िए, आपको किसी की दुआ की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाइबल वो परमेश्वर, जैसे हिब्रू हमने पढ़ा चार उसके परमेश्वर का वचन जीवित है, दो धारी तलवार की तरह है, वो प्रबल है, उसमें बल है, सामर्थ्य है, ताकत है। वो पढ़िए, आप ऐसे ही चंगे हो जाओगे, मैं गारंटी देता हूँ। विश्वास से पढ़ना। प्यारो, हम प्रभु यीशु पर भरोसा करें, अपनी दुख में, संकट में उसकी तरफ आंखें उठाए और उससे सहायता मांगे, उससे कहिए आपको क्या जरूरत है। और आखिरी बात जो हमने सीखी, इस प्रभु ने सिखाई, हम धन्यवाद करने वाले लोग बने, छोटी छोटी बातों में भी धन्यवाद करें। आए हम आंखें बंद करें, हम प्रार्थना करें, आखिरी दुआ में जाना चाहते, उसके बाद हम प्रभु भोज में जाएंगे, लेकिन आखिरी दुआ करें। आंखें बंद कीजिए प्यारों। मैं आपसे कहना चाहता हूं, प्लीज प्यारे लोग, परमेश्वर के प्यारे प्यारे बहुमूल्यवान लोग, आपसे मैं निवेदन करता हूं, आपसे विनती करता हूं, अपनी आंखों को <clears throat> अ, कुछ बातें, काफी बातें बदलने की जरूरत है, बदलाव लाने की जरूरत है। आप फरीसी के द्वारा, यहूदी अगुवों के द्वारा लोग जो नियम बनाए गए थे उसको फॉलो कर रहे थे, लेकिन परमेश्वर प्रभु यीशु की बातों को फॉलो करना उनके लिए कठिन था। लेकिन आपसे निवेदन करता हूं, अपने जीवन में बदलाव लाइए। क्रिश्चियन कम्युनिटी, क्रिश्चियन धर्म, क्रिश्चियन लोग जो करते हैं वो मत कीजिए, यीशु जो कहता है वैसा कीजिए प्यारो। प्रभु यीशु जो अपने वचनों से आपको सिखाता है वो कीजिए, बदलाव लाइए। काफी बातों में बदलाव की आवश्यकता है, प्लीज बदलाव लाइए। आप अभी प्रार्थना कर सकते हो, प्लीज आप प्रार्थना करें, पवित्र आत्मा आप मेरी मदद करें समझने के लिए कि कौन सी बातों में बदलाव लाना बहुत जरूरी है। ऐसी कौन सी बातें हैं जो आपकी तरफ से नहीं है फिर भी मैं फॉलो कर रहा हूं। पवित्र आत्मा से कहिए, प्रभु यीशु के नाम से मैं विनती करती हूँ, करता हूँ, आप मेरी मदद करें वो बातें ढूंढने के लिए जो सचमुच आपकी तरफ से नहीं है। बदलाव मेरे जीवन में लाइए, मेरे कार्य क्षेत्र में लाइए, मेरे जीवन जीने की जो लाइफस्टाइल है उसमें लाइए। आप प्रार्थना करें प्यारो कि प्रभु मैं मेरे दुख में, संकट में, मेरे कर्जे में, मेरी खराब अवस्था में हर पल हर समय तेरी तरफ मेरी आंखें गड़ाई रखना चाहता हूं, रखना चाहती हूँ। मैं हमेशा तेरी तरफ देखना चाहता हूं, चाहती हूँ, और तुझसे ही आशा रखना चाहता हूं, चाहती हूँ। आप मेरी मदद करें। आप कृपया पवित्र आत्मा की सहायता मांगिए। वो आपकी सहायता के लिए पिता परमेश्वर ने आपको पवित्र आत्मा की बहुमूल्यवान भेंट दी है ताकि वो आपकी मदद करें।
पवित्र आत्मा से कहिए कि वो आपकी मदद करे हर समय प्रभु यीशु पर विश्वास करने और उनकी तरफ दृष्टि करने के लिए। और प्रार्थना कीजिए, हर बार धन्यवाद करने वाला व्यक्ति मुझे बनाइए। आइए दुआ करते मैं आपकी सहायता करना चाहता हूँ मेरे पीछे पीछे। अगर आप चाहो तो मेरे पीछे दुआ दोहरा सकते हो। आप मेरे नाम जैकविन की जगह आप अपना नाम लेकर ये दुआ दिल से विश्वास से कीजिए <clears throat> और प्रार्थना करिए। आइए प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, यीशु मसीह के बहुमूल्यवान और पवित्र नाम में आपके सन्मुख आता हूँ। मैं जैकविन पश्चाताप करता हूँ क्योंकि मैं पापी हूँ। मुझे क्षमा करे, मुझे माफ करे। जो अपराध मैंने, जो पाप मैंने और मेरे परिवारों ने किए हैं, और मेरे सारे अपराध और मेरे माँ बाप और पूर्वजों के सारे अपराधों के लिए मैं पश्चाताप करता हूँ और माफी चाहता हूँ। माफ करो। यीशु मसीह के लहू में हमें धोकर शुद्ध करो, हमें माफ करो। मैं प्रार्थना करता हूं मेरे खुदावंद परमेश्वर मेरी मदद करे। प्रभु यीशु के नाम में आपसे विनती करता हूं, मेरे जीवन में बहुत सारे बदलाव लाना बहुत आवश्यक है। पवित्र आत्मा मेरी मदद करे। मेरे जीवन में जहां जहां बदलाव की आवश्यकता है वो बदलाव लाने में मेरी मदद करे। पिता, हर समय, चाहे दुख का समय हो, मेरी जरूरत का समय हो, चाहे वो नॉर्मल डेज क्यों ना हो, हर समय मैं तेरी तरफ अपनी आंखें लगाए रखना चाहता हूं, तुझसे ही आशा बनाए रखना चाहता हूं। पवित्र आत्मा मेरी सहायता करे, पवित्र आत्मा मेरी सहायता करे कि हर वक्त, हर आशीषों के लिए, हर परमेश्वर की दया के समय, उनकी भलाई और अच्छाइयों के समय उनका मैं धन्यवाद करना, करने वाला बनूं।
उसके उपकारों को याद रखने वाला बनूं। मेरा जीवन प्रभु यीशु आपके हाथों में समर्पित करता हूँ। मेरे जीवन में आइए, मेरी अगुवाई करें। यीशु मसीह के नाम से माँगता हूँ, सुने और कबूल करें। आमीन आमीन। आँखें बंद रखे प्यारो। प्रभु यीशु मेरी दुआ है, इनमें से जो कोई बीमार है, यीशु मसीह का लहू की सामर्थ्य उनके शरीर से बहे। कोई भी घर में झगड़े है, दुष्ट आत्माएँ झगड़े करवाने के लिए आत्मा काम करे तो यीशु का लहू की सामर्थ्य अभी इनके घरों में, उनके रिलेशन में घोषित करता हूँ। यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ, मेरे खुदा आपके हाथों को बढ़ाकर उनको चंगा करे प्रभु। आपके हाथों को बढ़ाकर उनको अपनी शांति दे मेरे खुदा। सारी बीमारियों को डांट कर कहता हूँ, यीशु मसीह के नाम से सारी बीमारियाँ इनके शरीर से दूर हो, इनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाए, शुगर लेवल नॉर्मल हो जाए, इनका इनका थायराइड नॉर्मल हो, इनके शरीर के हरेक, हमारे शरीर के हरेक अवयव, हरेक ऑर्गन्स नॉर्मल फंक्शन करे। इनके शरीर में खून की अगर कमी है तो इन नया खून इनके शरीर में घोषित करता हूँ। यीशु मसीह का लहू इनके शरीर में, हमारे शरीर में घोषित करता हूँ। और प्रभु यीशु की चंगाई हमारे शरीर में मैं स्वीकार कर लेता हूँ। यशायाह 53 4 5 आयत के अनुसार तेरे कोड़े खाने से जो चंगाई हमें मिली है वो मैं स्वीकार कर लेता हूँ मेरे शरीरों में। पिता आत्मा में शारीरिक रूप से पिता हमें चंगाई दे, हमें पिता रिलेशन को भी तो चंगा कर, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन को तो चंगा कर प्रभु, मेरी प्रार्थना है। हर एक परिवार को चंगा कर, मेरी प्रार्थना है पिता। यीशु मसीह का लहू मेरे प्राण आत्मा शरीर घर चौखटों के ऊपर यीशु का लहू छिड़क देता हूँ। जो भी आशीष पिता आपने दी है, हर एक व्हीकल को, हर एक खेतों को, हर एक कामों को, हर एक चीज जो आपने दी है उस पर यीशु का लहू छिड़कता हूँ। हमारे प्राण आत्मा शरीर पर यीशु का लहू छिड़कता हूँ। तेरी शांति प्रभु यीशु और यहोवा बाप, तेरा आनंद, तेरी खुशी हम हमारे हृदय में, हमारे परिवारों में, मेरे बीच घोषित करता हूँ। पिता जो कुछ भी आपने दिया है तेरी पंखों तले हमें और वो सबको सुरक्षित रख मेरे खुदा। शैतान और दुष्टात्मा उनके हर एक कामों को, हर एक श्रापों को, हर एक बीमारियों को, शैतान तेरे साथ तेरे कामों को यीशु के लहू में मैं बांधता हूँ। मत्ती अठारह अठारह, लूक दस उन्नीस के अनुसार मेरे पांव के तले कुचल कर विफल घोषित करता हूँ यीशु के नाम में। मेरी प्रार्थना प्रभु यीशु के नाम में सुने और कबूल करे पिता, आमीन।